हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर टेन क्षेत्रमिति प्रश्नावली 10.1 से क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, नीचे दी हुई आकृतियों का परिमाप ज्ञात कीजिए। तो इस क्वेश्चन में हमें कुछ आकृतियाँ दी गई है, हमें उनका परिमाप निकालना है। तो ए पार्ट देखिए, ए पार्ट देखिए, हमें ये एक बंद आकृति दी गई है, इसकी एक, दो, तीन, चार भुजाएँ हैं। एक भुजा की लंबाई पाँच सेंटीमीटर है, दूसरी भुजा एक सेंटीमीटर है, तीसरी भुजा दो सेंटीमीटर, चौथी भुजा चार सेंटीमीटर। तो हमें इसका परिमाप निकालना है। देखिए, किसी बंद आकृति का परिमाप निकालने के लिए हम क्या करते हैं, उसकी भुजाओं का योग कर लेते हैं। तो यहाँ पर इस आकृति का परिमाप निकालना है तो इसकी भुजाओं का योग कर लेंगे। तो पाँच सेंटीमीटर प्लस एक सेंटीमीटर प्लस दो सेंटीमीटर प्लस चार सेंटीमीटर। तो ए पार्ट में जो आकृति दी गई है उसका परिमाप क्या है, पाँच सेंटीमीटर प्लस एक सेंटीमीटर प्लस दो सेंटीमीटर प्लस चार सेंटीमीटर। हमने चारों भुजाओं का क्या करना है, योग कर लिया। पाँच प्लस एक छः, छः प्लस दो आठ, आठ प्लस चार बारह, बारह सेंटीमीटर। तो ए पार्ट में जो आकृति बनी उसका परिमाप है बारह सेंटीमीटर। बी पार्ट देखिए, बी पार्ट में हमें ये आकृति दी गई, इसकी देखिए एक दो तीन चार भुजाएं हैं। इसका परिमाप निकालना है तो हम इन चारों भुजाओं का योग कर लेंगे। चालीस सेंटीमीटर प्लस पैंतीस सेंटीमीटर प्लस तेईस सेंटीमीटर प्लस पैंतीस सेंटीमीटर। तो देखिए परिमाप निकालने वास्ते हमने इन चारों भुजाओं का योग कर दिया, यानी इन चारों भुजाओं को जोड़ दिया। जोड़ने पर क्या आ रहा है, एक सौ तैंतीस सेंटीमीटर। तो बी पार्ट में जो आकृति बनी है उसका परिमाप क्या है, एक सौ तैंतीस सेंटीमीटर। सी पार्ट देखिए, सी पार्ट में हमें ये आकृति दी गई है। अब हमें इसका परिमाप निकालना है। तो देखिए इसकी एक दो तीन चार, चार भुजाएं हैं। ठीक है, परिमाप निकालने वास्ते हम क्या करते हैं, भुजाओं का योग कर लेते हैं। तो देखिए इसका परिमाप आप दो तरीके से निकाल सकते हैं। एक पहला तरीका तो यह है कि आप इन चारों भुजाओं का योग कर लीजिए, और दूसरा तरीका ये है, देखिए यहाँ पर इन चारों भुजाओं की लंबाई बराबर है, चारों ही पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर है। तो दूसरा तरीका क्या है इसका परिमाप निकालने का, दूसरा तरीका परिमाप निकालने का है चार गुणा एक भुजा की लंबाई। देखिए इस आकृति की चार भुजाएँ हैं और चारों ही बराबर हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पर चार लिखा और गुणा एक भुजा की लंबाई। तो चार गुणा एक भुजा की लंबाई चारों ही पंद्रह सेंटीमीटर है, तो एक भुजा की लंबाई लिख ली हमने पंद्रह सेंटीमीटर। अब देखिए पंद्रह और चार को गुणा करेंगे क्या आएगा, पंद्रह चौके साठ सेंटीमीटर। तो सी पार्ट में जो आकृति बनी है उसका परिमाप क्या है, साठ सेंटीमीटर। आप चाहे तो चारों भुजाओं को जोड़कर भी इसका परिमाप निकाल सकते हैं, तो भी साठ सेंटीमीटर ही आएगा। डी पार्ट देखिए, डी पार्ट में हमें ये आकृति दी गई है। देखिए ये एक पंचभुज है, इसमें पांच भुजाएं हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो एक पंचभुज है। तो अब हमें इसका परिमाप निकालना है। तो देखिए इसके परिमाप निकालने के दो तरीके। पहला तरीका तो क्या है कि इसकी भुजाओं का योग कर लेंगे, ठीक है, तो हम इसका परिमाप आ जाएगा चार सेंटीमीटर प्लस चार सेंटीमीटर प्लस चार सेंटीमीटर प्लस चार सेंटीमीटर प्लस चार सेंटीमीटर। इस तरह से इसकी पांचों भुजाओं का योग कर लेंगे तो परिमाप आ जाएगा। और दूसरा तरीका क्या है, देखिए क्योंकि यहाँ पर इन पाँचों भुजाओं की लंबाई बराबर है, देखिए पांचों भुजाएं चार चार सेंटीमीटर की हैं, तो इसका परिमाप निकालने का दूसरा तरीका है देखिए, परिमाप निकालने का दूसरा तरीका है परिमाप बराबर पाँच गुणा एक भुजा की लंबाई, क्योंकि यहाँ पर इस आकृति की पाँच भुजाएँ हैं और पाँचों ही बराबर है तो इसलिए पाँच से गुणा करेंगे एक भुजा की लंबाई को। तो पाँच गुणा एक भुजा की लंबाई क्या है? चार सेंटीमीटर। तो देखिए, पाँच को चार से गुणा करेंगे क्या आएगा? पाँच चौके बीस सेंटीमीटर। तो आकृति डी का परिमाप क्या है? बीस सेंटीमीटर। ई पार्ट देखिए, ई पार्ट में हमें अब ये आकृति दी गई है। देखिए, इस आकृति की कुल कितनी भुजाएँ हैं? एक भुजा ये है जो कि चार सेंटीमीटर है, दूसरी भुजा जीरो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है, तीसरी भुजा दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है, चौथी भुजा दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, फिर पांचवी भुजा जीरो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और छठी भुजा ये कितने सेंटीमीटर है? चार सेंटीमीटर, सातवीं भुजा एक सेंटीमीटर। तो अब हमें इस आकृति का परिमाप निकालना है तो परिमाप निकालने के लिए क्या करते हैं? सभी भुजाओं का योग कर दें तो हम इसका परिमाप निकालने वास्ते इसकी सभी भुजाओं का योग कर देंगे। तो चार सेंटीमीटर प्लस जीरो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, फिर प्लस दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, प्लस दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, प्लस जीरो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, फिर प्लस चार सेंटीमीटर, फिर प्लस एक सेंटीमीटर। तो परिमाप निकालने वास्ते हम इन सभी भुजाओं को जोड़ लेंगे। तो देखिए इन सभी भुजाओं को क्या करना है, जोड़ना है। तो देखिए यहाँ दशमलव के बाद एक अंक है, ठीक है। तो यहाँ चार के बाद भी हम दशमलव लिख के एक जीरो लगा देंगे, क्योंकि दशमलव के बाद हम जितने मर्जी जीरो लगा सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे भी देखिए चार के बाद, चार के साथ हम दशमलव लगा के यहाँ एक जीरो लिख लेंगे, यहाँ भी दशमलव लगा के एक जीरो लिख लेंगे। अब इन सबको प्लस कर लीजिए, पाँच प्लस पाँच दस, दस प्लस पाँच पंद्रह, पंद्रह प्लस पाँच बीस का जीरो, ठीक है, हासिल आई दो, दशमलव के नीचे दशमलव, दो प्लस चार छः, छः प्लस दो आठ, आठ प्लस दो दस, दस प्लस चार चौदह, चौदह प्लस एक पंद्रह। तो क्या आया? पंद्रह दशमलव जीरो। अब दशमलव के बाद जो ये जीरो होता है उसे आप चाहे लिखें ना लिखें एक ही बात है, ठीक है। तो क्या है? पंद्रह सेंटीमीटर। तो ई पार्ट में जो आकृति बनी है उसका परिमाप क्या है? पंद्रह सेंटीमीटर। एफ पार्ट देखिए, एफ पार्ट में अब हमें ये आकृति दी गई है, इसका परिमाप निकालना। तो परिमाप निकालने वास्ते हम क्या करते हैं, सभी भुजाओं का योग करते हैं। तो इसका परिमाप निकालने वास्ते भी इसकी सभी भुजाओं का योग कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से शुरू करते हैं, ठीक है। पहली भुजा है चार सेंटीमीटर, तो चार सेंटीमीटर, फिर प्लस तीन सेंटीमीटर, प्लस दो सेंटीमीटर, प्लस तीन सेंटीमीटर, फिर प्लस एक सेंटीमीटर, प्लस चार सेंटीमीटर, प्लस तीन सेंटीमीटर, फिर प्लस दो सेंटीमीटर, फिर प्लस तीन सेंटीमीटर, फिर प्लस एक सेंटीमीटर, फिर प्लस चार सेंटीमीटर, फिर ये भुजा कितनी है? तीन सेंटीमीटर, तो प्लस तीन सेंटीमीटर, फिर प्लस दो सेंटीमीटर, प्लस तीन सेंटीमीटर, फिर प्लस एक सेंटीमीटर, फिर प्लस चार सेंटीमीटर, फिर प्लस तीन सेंटीमीटर, फिर प्लस दो सेंटीमीटर, फिर प्लस तीन सेंटीमीटर, फिर प्लस एक सेंटीमीटर। तो हम दोबारा यहीं पर आ गए। तो यहाँ तक जो है हमने इन सभी भुजाओं को प्लस कर लिया तो इनका परिमाप आ जाएगा।
तो परिमाप निकालने वास्ते एफ पार्ट में जो आकृति दी गई उसकी सभी भुजाओं का हम योग करेंगे। तो देखिए चार प्लस तीन सात, सात प्लस दो नौ, नौ प्लस तीन बारह, बारह प्लस एक तेरह, तेरह प्लस चार सत्रह, सत्रह प्लस तीन बीस, बीस प्लस दो बाईस, बाईस प्लस तीन पच्चीस, पच्चीस प्लस एक छब्बीस, छब्बीस प्लस चार तीस, तीस प्लस तीन तैंतीस, तैंतीस प्लस दो पैंतीस, पैंतीस प्लस तीन अड़तीस, अड़तीस प्लस एक उनतालीस, उनतालीस प्लस चार तैंतालीस, तैंतालीस प्लस तीन छियालीस, छियालीस प्लस दो अड़तालीस, अड़तालीस प्लस तीन इक्यावन और इक्यावन प्लस एक बावन। तो बावन सेंटीमीटर आया। तो एफ पार्ट में जो आकृति बनी है उसका परिमाप क्या है? बावन सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर वन। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.